सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतोसिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सूवेचार सी अगर भागे पर भरोसा है तो जो तकदीर में लिखा है वही पाओगी और अगर खुद पर भरोसा है तो जो चाहोगी वही पाओगी फैसला अब आपको करना है ना बोलना बड़ी बात है और ना चुप रहना बड़ी बात है मगर कब बोलना और कब चुप रहना इसका विव 24 दिन मंगलवार, ज्वेश्टमास की कृष्णपक्ष की पंचमीति थी, दोपहर 3 बच कर 24 मिलट तक रहेगी, इसके उपरांद सश्टितिति प्रारम हो जाएगी, उत्रशाण नामक नक्षत्र, सुबह 9 बच कर 33 मिलट तक रहेगी, इसके उपरांद श्रवर नामक नक्षत् आज कर आहुकाल अर्थाद दिन कर सबसे सुबसम में, दोपह 3 बच कर 43 मिलट सी, 5 बच कर 20 मिलट तक रहेगी, और आज शुर्य वरिशब राशी पर रहेंगी मेथोर रासी, 28 में 2016 दिन मंगलवार, दिन शान्त रहेगा आज, पिछले दिनों के विस्त कारेक्रम से भी थोड़ी राहत मिलेगी, जो अच्छी भी लगेगी, आपके वरिष्ट दिकारे आप पर नजर रखे हुई हैं, इसे लिए अधिक महनत करें, कुछ अनापेक्षित न दन उन्नती या प्रशिद्धिया आपको पुरुषकार के रूप में भी मिल सकती हैं, बोश या शहकर्मिया आपकी सासिकी छमताओं से प्रभावित हैं, और आप से मार्गदर्शन की उम्मीद करेंगी, आप अभी खुद को एक असली डीलर के रूप में देख रहे हैं, अराम करें तनाओं से बचें और इस तरह से आप अपने आपको जीवन की सुखों में सामिल कर सकती हैं, आपका आकरशक बढ़ता और दुष्टों का ध्यान आपकी तरब भी खीचेगा, बाके दिनों के मुकाबले आज के दिन आर्थिक दुष्टी से अच्छा रह सकता है और आपको परियाब तधन की प्राप्ती भी ओशकती हैं, घर में कुछ बतलाव आपको काफी भावग बना सकती हैं, लेकिन आप अपनी भावनाय उनके सामने जाहिर करने में कामियाब रहेंगी, जो आपके लिए बहुत खास हैं, मुम्किन है कि आपके आशुओं को पना भी नहीं की हो, आपको मैसूस होगा कि आपका वैवाहिक जीवन बहुत खुपसूरत है, शकरात्मक और उर्जवान मैसूस करने के लिए अपने प्रियकारियों का समय निकालना बहुत महत्तोपूर नहीं, नजदीके शमंधियों को मजबूत करना और शमर्थन लेना भी आपके जीवन को शुकत बना सकता है, यह सभी आपके मानसिक स्वासा और ताकत को बढ़ावा देने में भी मदद कर शकता है, दो द्रिष्टे रखकर निर्ना लेनी की आवर्शक्ता भी होगी, लेकिन आप ऐसों से सम्मंधेत बातों में अटके रहेंगे, किसी भी बा जिनबातों का डर बना रहता है, उन पर ध्यान दे पाएंगे, काम के जगह होने वाली रुकावटों की वज़े से चरचड़ापन हो सकता है, रिलेसंसिप ठीक करने के लिए समवा सुधारने की आवर्शक्ता भी होगी, सुबा के रहात और शमय की प्रबलता आपको नए उर्जा और शंतुलन प्रदान कर शकती है, पहाड़ी इलाकों में घूमना और मन पसंद भोजन का आनन लेना आपकी जीवन को नविंता और आनन से भर देखा, वस्तरपूजान सामगरी बेलर्श लोहा वैपारियों को लाब होने की शंभावना बहुत अच्छी है, जो आ नुक्षान होनी की इस्थिती बन रही है, तनाव लेनी की बज़े धैरे और शेयम बना कर रखें, आनावश्य खर्चों पर अंकुस लगाएं, शो धानिया, आज कोई नया निवेश करने से पहले, उसके लाभानी से सम्मंधित, उचे जनकारी अवश्य हासल कर ली, इस से जरूर बिताएं, आप परिवार से जुड़ा कोई महत्यो पूर्णा काम भी पूरा कर शकती हैं, अपने बच्चों को खिलाने या उनकी मनपसंद जगह पर पिकनी के लिए ले जाएं, अपने माता पिता या बहन भाईयों के साथ भी शमय बिता सकती हैं, साम को रोमैंस औ और अंतरंग मुलकात के नाम कर दी, आप अज अपने पार्टनर की भौनाएं गहराई से टटोल सकती हैं, आज आपके बहुत से वरिष्ट अधिकारी आप से प्रभावित हैं, और जल्दी आपको अच्छे परिणाम भी मिलेंगी, यह दिन आप के लिए सुनहरे दिनों मे से एक है जहां आप स्वेम को उत्तेजित और जो शीला मैसूस कर रही हैं, कलात मक्ता आपके सुस्तर रोमेंटिक जीवन को नैलक्ष प्रदान करेंगी, शाहत वह यह दिन शम्मंधों में उत्तेजना और जिन्ददिली जीवन को इस पाइसी बनाती है, और इससे आप खु पूरा होगा तो उसे भी सहन कर लेंगे, बात करते हैं करियर की, कारिस्थल में मिली प्रशिद्धिया आपको बहुतिक सुरक्चा और शफलता प्रदान करेंगी, अब आगे बढ़कर अपने शपनों को पूरा करने का भी समय आच चुका है, और ओर शक्ता है कि आपको सरक प्रदार और शमवंदित एजेंसियों से नौकरे का ओफर मिले, याद रखे सफल होने का कोई सौर्ट कट नहीं होता, आज अप अपने प्रेम संबंधों को लेकर उत्तेजेत और प्रशन नहीं, उम्मीद और शमय सीमा की चिंता भी आपको परशान कर रही है, लेकिन ऐसे प्रेमी दूश्रों से मदद लेने से पीछे नहटे, समश्याएं आज हल होगी जिससे आपको राहत मिलेगी, अगर आप बदलाव के लहरों पर सवारी नहीं करते तो आपने लोगों से पीछे रह जाएंगी, अज आपको लक्षों को पूरा करने के लिए मुश्किलों का स अपने नोकरी इस थानांतर्ण की योश्न बना रही है तो आज के दिन काफिश शुग हो सकता है, आपको शिगरी एक नए नोकरी या एक नए कार्याले में भूमी का भी मिल सकती है, ववशाय सम्मंदित कुछ उपलब्धियां आज हो शकती है, लेकिन आर्थी के स्थिति स समान्य रहे की, इससे मैं मार्केटिंग कार्यों पर अधिक धियान देना आपके ववशाय के वृद्धी में मदद कर शकता है, क्योंकि यह आपके उत्पादों और शिवाओं को अधिक दृष्टिगत बना सकता है, ववशाय के सांद संपर्क में रहना भी महत्तो बात करते हैं सेहत की, आज के दिन आपके लिए कुछ खास होने वाला है, आप कहीं ब्यूटी सेशन के लिए जा सकते हैं या अपॉइंट्मेंट ले सकते हैं, स्वास्ता फिटनेस पर भी आप ध्यार रखें, कोई सुपसूचन भी मिल सकती है, आप अपने लिए कई तरह क फिटनेस कारेक्रम लागू करके या देख सकती हैं, क्या आपके शरीर के लिए सबसे अधिक उप्युकत कौन सा है, आज का उपाए, आज अब हनुमान भगवान जी को गुड़ का भोग लगाएं शुब रहे का, जीवन में हमेशा सकरात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते र आपका दिन शुब हूँ